हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग? I hope आप सभी लोग बहुत ही अच्छे फिट एंड फाइन होंगे। बच्चों, मैं हूं विनोद सर और मैं आप सभी लोग का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। बच्चों, जैसे कि हमने EQUATION विथ वन वेरिएबल ये चैप्टर शुरुआत किया था, जिसका हमने practice set number twelve point one भी कंप्लीट कर लिया था। I hope आपने वो लेक्चर जरूर देखा होगा। आज हम लोग बच्चों practice set number twelve point two यानी कि वर्ड प्रॉब्लम्स टाइप के क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। सो, अगर आप हमारे चैनल के साथ आज पहली बार जुड़े हैं तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को पूरा देखिएगा। I hope आपको जरूर ये क्वेश्चंस, मतलब ये जो वर्ड प्रॉब्लम टाइप के जो क्वेश्चंस है जो मैं सिखाने वाला हूं, ये आपको जरूर पसंद आएंगे। तो चलिए अब हम लोग इसी उम्मीद के साथ एक शॉर्ट इंट्रो के बाद इस लेक्चर को शुरू करते हैं। जाकर इन सारे वीडियो को आप लोग लेक्चर वाइज देख सकते हो। मैं हूं विनोद सर और मैं आप सभी लोग का हमारे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर मेजर ऑफ आर्क समझ में आ जाता है और थियरम ऑफ साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल भी अच्छे से समझ में आ जाता है। तो आइए बच्चों, सबसे पहला जो क्वेश्चन है हमारे इस practice set number twelve point two का, ओके, क्या देकर रखा है इसे हम लोग समझ लेते हैं। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, अगर आप अच्छे से इसको ध्यान से इस क्वेश्चन को रीड करोगे, समझोगे और जो भी पॉसिबिलिटीज दिए गए उसको आप मैथमेटिकल इक्वेशंस में कन्वर्ट करोगे और आगे जब सॉल्व करोगे तो आपको उसका वैल्यू मिल जाएगा। ओके, सो यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है ये एक मदर और उसके डॉटर के बीच का एक क्वेश्चन है, दोनों का एज के बारे में हमें कुछ बताया गया। ओके, सो हम लोग रीड कर लेते क्या कहा गया है। Mother is twenty five year older than her son, मतलब क्या है, माँ अपने बच्चे से पच्चीस साल बड़ी है। ओके, माँ अपने बच्चे से पच्चीस साल बड़ी है। अब आप सभी लोग को इंग्लिश तो समझ में आता होगा थोड़ा बहुत। ओके, सो इसका मतलब क्या हो जाता है, mother is older than her son मतलब mother is twenty five year older than her son, मतलब माँ अपने बच्चे से पच्चीस साल बड़ी है। अब आगे का क्या कंडीशन दिया है, find the son's age if after eight year ratio of son age to mother age will be four is to nine. मतलब क्या बोला गया है कि आज से आठ साल बाद का जो रेशियो निकालोगे मदर एज और सन का एज, वो होगा four is to nine. Okay, आज से आठ साल बाद का जो रेशियो निकलेगा मदर एज और सन एज का, तो वो कितना होगा, फोर is to nine का होगा। ओके, सो सबसे पहले हम लोग ये कंसीडर कर लेते हैं भाई आज का एज क्या होगा, हमें आज का एज पता नहीं है तो आठ साल बाद का एज कैसे निकालोगे, नहीं पता है हमें, कुछ नहीं पता है। हमें सिर्फ इतना देकर रखा है कि मां अपने बच्चे से पच्चीस साल बड़ी है। अगर हमें सन का एज पता होता तो हम लोग अपने मदर का एज भी हम लोग पता कर लेते। जैसे कि मान लो अगर सन का एज है पंद्रह साल तो उसकी मां का एज हो जाएगा, उसमें पच्चीस साल और बढ़ा दो पंद्रह में, मतलब चालीस साल हो जाएगा, क्योंकि ये हमारा क्वेश्चन कहता है कि मां अपने बच्चे से पच्चीस साल बड़ी है। तो हमें तो पता नहीं है ना बच्चा कितने साल का है, दस साल का है, पंद्रह साल का है, बीस साल का, हमें कुछ नहीं पता है। तो ऐसे अननोन वैल्यू को आप हमेशा एक्स करके कंसीडर कर लीजिएगा, क्योंकि ये मेरे लिए अननोन है, मुझे नहीं पता है बच्चे का एज क्या है। अगर बच्चे का एज मुझे पता होता तो मैं माँ का एज पता कर लेता ना। ओके, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। तो हम लोग यहाँ पर कंसीडर क्या करेंगे, let the present age, मतलब आज का एज, बच्चे का आज का एज हम लोग कंसीडर कर लेते हैं एक्स ईयर। ओके, सो यहां पर मैं लिखूंगा let the present age of the solution में, let the present age of present age of her son, present age of son be x year. Okay, son का प्रेजेंट एज क्या है भाई, एक्स ईयर का। अगर सन का प्रेजेंट एज एक्स ईयर का है बच्चों, तो therefore the present age of her mother कितना होगा, therefore the present age of her mother, mother का कितना होना चाहिए, बच्चे का अगर एक्स ईयर है तो मदर का सिंपल है ना, बच्चों को अगर आपने एक्स लिया है तो मदर का क्या होना चाहिए, एक्स में और पच्चीस साल बढ़ा दो, मतलब x plus twenty five years का हो जाएगा। एक्स ईयर किसका है बच्चों, ये बच्चे का है, उसके बच्चे का एज है। ओके, तो उसके मदर का कितना हो जाना चाहिए, therefore the present age of mother will be, हम लोग लिखेंगे will be x plus उसमें और पच्चीस साल ऐड कर दो तो x plus twenty five years का हो जाएगा। ओके, बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है, इसमें कोई ज्यादा बहुत ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं बच्चों। ओके, माँ अपने बच्चे से पच्चीस साल बड़ी है तो अगर बच्चे का एज आप एक्स ले रहे हो तो मदर का age x plus twenty five हो जाना चाहिए। आगे अब क्या कहा गया है, फाइंड the sons age. हमें क्या फाइंड आउट करने वाला, सन का एज फाइंड आउट करो। If after eight year the son age to mother age will be four is to nine, मतलब सन का एज तो पता ही करना है, लेकिन आज से आठ साल बाद, आज से आठ साल बाद हमें क्या बोला गया, सन का एज और मदर का एज, सन का एज टू मदर का age will be four is to nine. यहाँ पे हमने थोड़ा सा उल्टा लिखा है, मदर एज पहला लिखा है, ये सन आएगा। Okay, son age, son's age, और यहाँ पे हम लिखना है मदर एज। सो हमें क्या बोला गया क्वेश्चन में, फाइंड the sons age, हमें सन का एज तो निकालना है, और if after eight year, after eight year मतलब आज से आठ साल बाद, आज से आठ साल बाद अगर मैं रेशियो निकालू किसका, son age to mother age, okay, तो वो रेशियो आएगा फोर is to nine का। तो हमें आज का एज तो हमने कंसीडर कर लिया भाई, आज का एज अपने उसके बच्चे का एक्स ईयर है तो उसके मदर का x plus twenty five year है। आज से आठ साल बाद क्या एज है वो हम लोग पहले ढूंढते निकालते। तो अगर आज बच्चे का एक्स ईयर एज है तो आज से आठ साल बाद बच्चे का हो जाना चाहिए age x plus eight year का, और उसके मदर का क्या हो जाना चाहिए एक्स प्लस ट्वेंटी फाइव तो आज है, इसमें और आठ साल जोड़ दो तो उसके मदर का हो जाएगा x plus thirty three years. Okay, बच्चे का एज आज से आठ साल बाद एक्स प्लस एट ईयर का हो जाएगा और उसके मदर का age x plus thirty three year का हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे आफ्टर एट ईयर, आज से आठ साल बाद का एज हम लोग निकाल रहे हैं, आफ्टर एट ईयर्स, आज से आठ साल बाद सन का एज कितना होना चाहिए आज से आठ साल बाद? सन का एज कितना होना चाहिए? आज एक्स ईयर है तो आज से आठ साल बाद सन का एज हो जाएगा एक्स प्लस एट ईयर्स का। ओके, और मदर का एज कितना हो जाएगा आज से आठ साल बाद? मदर का एज हो जाएगा, मदर का एज तो पहले क्या था, एक्स प्लस ट्वेंटी फाइव था, उसमें और एट जोड़ दो तो ये बन जाएगा total x plus thirty three years का। ओके, बहुत ही सिंपल सा है। सबसे पहले हमने ये दो लाइन में बच्चे का और उसके मदर का प्रेजेंट एज लिखा। ओके, उसके बाद हमने आठ आज से आठ साल बाद का एज निकाल लिया। अब आज से आठ साल बाद एज का एज तो निकाल लिया, अब उसमें करने के लिए क्या कहा गया था, हमें बोला गया था रेशियो निकालोगे ना, आठ से आठ साल बाद उन दोनों का जो एज होगा उसका रेशियो निकालोगे तो फोर is to nine मिलेगा। तो हमने आज से आठ साल बाद का एज निकाल लिया। ओके, अब हम लोग सीधा यहाँ पे लिखेंगे according to given condition, according to given condition. Okay, क्या है condition? X plus eight, okay, बच्चे का एज अपॉन बच्चे का एज अपॉन मदर का एज, क्योंकि हमें क्या बोला है, आठ साल बाद उन दोनों का एज का जो रेशियो निकालोगे, एज किसका लिखना है ऊपर, बच्चे का एज, और नीचे लिखो मदर का एज। ओके, सो रेशियो क्या आएगा, फोर is to nine का आएगा। देखो आपने अच्छे से इसको समझा और मैथमेटिकल इक्वेशन की फॉर्म में इसको कन्वर्ट भी कर दिया। ओके, सो बहुत ही सिंपल सा है। कंडीशन में दे, ये देकर रखा था आठ साल बाद अगर रेशियो निकालू मैं son age to mother age, हमें बोला है सन एज टू, टू का मतलब upon, okay, son age to mother age, वो रेशियो आएगा फोर is to nine. तो आठ साल बाद का सन एज क्या है, एक्स प्लस एट है और मदर का age x plus thirty three, उसका रेशियो निकालोगे तो फोर is to nine आ रहा है। ओके, अब इसको बहुत ही सिंपल तरीके से हम लोग सॉल्व करेंगे। क्या करेंगे, ये जो नाइन है ना, ये नाइन को ये एक्स प्लस एट के साथ में मल्टीप्लाई कर देंगे। So nine multiply by x plus eight, फिर ये is equals to है तो is equals to put कर दो। ये जो एक्स प्लस थर्टी थ्री है फोर के साथ में मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो four multiply by x plus thirty three. Okay, बहुत ईजी हो गया। अब ये नाइन का मल्टीप्लीकेशन इस ब्रैकेट के साथ कर दो। ओके, सो नाइन का मल्टीप्लीकेशन जब ब्रैकेट में करोगे तो यहाँ पर आंसर आएगा नाइन एक्स आ जाएगा, nine into x nine x, और नाइन इंटू प्लस एट करेंगे तो प्लस सेवेंटी टू आ जाएगा। फिर is equals to four का मल्टीप्लीकेशन इस ब्रैकेट में कर दो, फोर इंटू एक्स करेंगे तो क्या आ जाएगा, फोर एक्स आ जाएगा। फोर इंटू थर्टी थ्री करेंगे तो कितना आएगा, वन थर्टी टू आ जाएगा। फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर थ्री जा ट्वेल्व, थर्टीन, वन थर्टी two आ गया। ओके, सो ये आपका इक्वेशन बन गया। अब इस इक्वेशन को आप बहुत ही सिंपल तरीके से सॉल्व कर लोगे, जैसे कि आपने प्रीवियसली किया होगा practice set number twelve point one में। क्या करना है आपको, ये जो लाइक टर्म है एक तरफ लेके आओ, मतलब जो फोर एक्स है ना इसको लेफ्ट साइड में लेके आ जाओ और ये कांस्टेंट टर्म को एक तरफ रखो। मतलब क्या, जो वेरिएबल वाला टर्म है ना उसको मैं लेफ्ट साइड में रख लेता हूँ और जो नॉन नॉन वेरिएबल वाला टर्म है यानी कि कांस्टेंट टर्म उसको राइट साइड में भेज देता हूँ। तो फोर एक्स को यहाँ पे लेके आ जाओ नाइन एक्स के पास, तो nine x क्या हो जाएगा, फोर एक्स जब नाइन एक्स के पास आएगा तो माइनस फोर एक्स आ जाएगा, क्योंकि ये राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड में चलकर आ रहा है। ओके, सो साइन क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। अब ये सेवेंटी टू प्लस में तो राइट लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड में जब लेके जाओगे तो अगेन उसका साइन क्या हो जाएगा, बदल जाएगा, माइनस का हो जाएगा। ओके, सो नाइन एक्स में से अगर फोर एक्स चला गया बच्चों तो क्या मिलना चाहिए, अगर नाइन एक्स में से मैं फोर एक्स निकाल देता हूँ तो मिलेगा मुझे फाइव एक्स। क्या आएगा, five x. Okay, is equals to one thirty two में से सेवेंटी टू को माइनस कर दो तो आपको आंसर आ जाएगा सिक्सटी। ओके, माइनस करके आप चेक कर सकते हो। तो five x equals to sixty मिल गया। तो इसका मतलब मैं x का वैल्यू ढूंढने के लिए मैं क्या करूंगा, फाइव को भी उधर लेके चले जाऊंगा सिक्सटी के पास में, तो सिक्सटी अपॉन क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। देयरफॉर मैं मुझे फाइनली x का वैल्यू क्या मिल जाएगा, ट्वेल्व मिल जाएगा, क्योंकि ट्वेल्व फाइव सिक्सटी आता है तो फाइव ट्वेल्व जा सिक्सटी आएगा। तो x का वैल्यू मैंने ढूंढ लिया। तो ये जो x का वैल्यू मुझे मिला है इससे मुझे क्या पता चलता है, बच्चे का एज पता चलता है, क्योंकि मैंने बच्चे का एज को x consider किया है। देयरफॉर मैं क्या लिखूंगा यहां पर, therefore the present age of son, the present age of son is कितना होना चाहिए बच्चों, ट्वेल्व इयर्स। ओके, तो ये आपका फाइनल आंसर है। इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत ही इजीली तरीके से हमने सॉल्व कर लिया है। I hope आपको अच्छे से समझ में भी आ चुका होगा ये क्वेश्चंस, और अगर नहीं समझा होगा तो कोई बात नहीं, आप इसको रिपीट कर लीजिएगा एक दो बार, आपको अच्छे तरीके से समझेगा। ओके, सो चलिए अभी हम लोग फटाफट इस क्वेश्चंस को हम लोग आगे बढ़ जाते हैं इस क्वेश्चन से। अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, और फिर अभी हम लोग सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए बच्चों अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। क्या दिया गया इस क्वेश्चन में, the denominator of a fraction is greater than its numerator by twelve. Okay, आप सभी को ये पता होगा जो फ्रैक्शन होता है ना बच्चों, वो हमेशा न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर के फॉर्म में होता है। ओके, सो जो फ्रैक्शन होता है वो कभी भी न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर के फॉर्म में होगा। सो, हमें क्या बोला गया है, जो डिनोमिनेटर है फ्रैक्शन का, जो डिनोमिनेटर वाला पार्ट है ना, वो न्यूमरेटर से कितना ज्यादा है भाई, ट्वेल्व नंबर ज्यादा है। ओके, सो जो डिनोमिनेटर वाला पार्ट है फ्रैक्शन में, जो डिनोमिनेटर वाला पार्ट है वो न्यूमरेटर से कितना नंबर ज्यादा है, ट्वेल्व नंबर ज्यादा है। अब हमें ये थोड़ी ना पता है न्यूमरेटर कितना है, हमें सिर्फ इतना दिया गया है कि डिनोमिनेटर जो है न्यूमरेटर से ट्वेल्व नंबर ज्यादा है। ओके, सो अब हमें न्यूमरेटर नहीं पता है तो डिनोमिनेटर कैसा पता लगाएंगे, नहीं पता लगा सकते। ओके, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, कंसिडर हम लोग कर लेंगे जो न्यूमरेटर है ना फ्रैक्शन का जो न्यूमरेटर वाला पार्ट है वो x ले लेते हैं, और जो डिनोमिनेटर वाला पार्ट है उससे ट्वेल्व नंबर और इंक्रीज कर देते हैं, तो न्यूमरेटर से और ट्वेल्व नंबर बढ़ा लेते हैं। मतलब न्यूमरेटर अगर x है तो डिनोमिनेटर को हम लोग x plus twelve ले लेंगे। ओके, बहुत ही सिंपल सा है। तो यहाँ पर हम लोग सॉल्यूशन में क्या लिखेंगे, let the numerator of a fraction, let the numerator of a fraction numerator of a fraction be क्या लेंगे हम लोग, x। Okay, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, कंसीडर क्या कर रहे हैं हम लोग, इस फ्रैक्शन में जो न्यूमरेटर वाला पार्ट है वो x है। अगर numerator of a fraction x है तो देयरफॉर डिनोमिनेटर क्या आएगा, therefore the denominator of a fraction, the denominator of a fraction क्या होगा, ऑफ अ फ्रैक्शन कितना होना चाहिए, is x plus twelve. Okay, ये हो गया डिनोमिनेटर ऑफ अ फ्रैक्शन कितना हो गया, x plus twelve. देखो आपने न्यूमरेटर ऑफ अ फ्रैक्शन को क्या कंसीडर किया बच्चों, x लिया है, तो डिनोमिनेटर ऑफ अ फ्रैक्शन क्या हो गया, x plus twelve हो गया। सिंपल सा है। आगे आगे की जो कंडीशन है वो हम लोग पढ़ लेते हैं। आगे क्या दे रखा है, if the numerator is decreased by two and the denominator is increased by seven. अगर मैं न्यूमरेटर को टू से डिक्रीज कर दूं, अभी न्यूमरेटर कितना x है, ओके, अगर न्यूमरेटर को मैं टू से डिक्रीज कर देता हूं और डिनोमिनेटर में डिनोमिनेटर को इंक्रीज कर देता हूं सेवन से, तो डिनोमिनेटर क्या है फिलहाल x plus twelve है, तो उसको सेवन से इंक्रीज कर दो। ओके, तो जो नया फ्रैक्शन मिलेगा वो इक्विवेलेंट होगा वन अपॉइंट टू से, मतलब जो नया फ्रैक्शन आएगा, नया फ्रैक्शन क्या आएगा, x minus two upon x plus twelve plus seven कितना आएगा, x plus nineteen. ये मेरा न्यू फ्रैक्शन आएगा। ओके, ये क्या होगा हमारा न्यू फ्रैक्शन होगा। तो ये जो नया फ्रैक्शन मिलेगा वो इक्विवेलेंट होगा, किससे इक्विवेलेंट होगा, वन अपॉइंट टू से। ओके, और आप जब इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो आपको आगे x का वैल्यू मिल जाएगा। ओके, देखो क्या क्वेश्चन में कहा गया है, पहला स्टेटमेंट, जो पहला लाइन का स्टेटमेंट है, I hope आप सबको समझ में आ गया होगा। पहला लाइन का स्टेटमेंट में ये कहा गया था, जो फ्रैक्शन में जो डिनोमिनेटर वाला पार्ट है ना, न्यूमरेटर से ट्वेल्व नंबर ज्यादा है। ओके, हमें न्यूमरेटर नहीं पता था, इसलिए हमने न्यूमरेटर को क्या कंसीडर किया, x consider किया। न्यूमरेटर अगर x हुआ तो डिनोमिनेटर क्या हो गया, x plus twelve हो गया, ये हमने कंसीडर कर लिया। अब आगे क्या बोला गया, अगर मैं न्यूमरेटर को डिक्रीज कर देता हूं टू से और डिनोमिनेटर को सेवन से इंक्रीज कर देता हूं, तो मुझे जो नया फ्रैक्शन मिलेगा ना वो इक्विवेलेंट होना चाहिए वन अपॉइंट टू से। और आगे बोला गया फाइंड the fraction, तो ये बताओ फ्रैक्शन क्या होता है। ओके, कितना होगा। सो, हम लोग यहाँ पर सबसे पहले अभी न्यू न्यूमरेटर और न्यू डिनोमिनेटर हम लोग निकालेंगे। ओके, सो हम लोग अभी ये करके बताएंगे, if the numerator and denominator, if the numerator and numerator, पहला ऐसा लिख दो, if the numerator is decreased by seven, okay, अगर न्यूमरेटर को सेवन से, सॉरी not seven, to है ना, if the numerator is decreased by two, क्या लिखना है, if the numerator is decreased by two, तो नया न्यूमरेटर क्या मिलेगा वो लिख देते हैं, न्यू न्यूमरेटर कितना होगा नया न्यूमरेटर, वो हम लोग लिखते हैं x minus two. Okay, numerator क्या था, x था, अगर मैं न्यूमरेटर को टू से डिक्रीज कर दूं तो नया न्यूमरेटर कितना हो जाएगा, x minus two. Okay, और उसी तरह डिनोमिनेटर को अगर मैं सेवन से इंक्रीज कर देता हूं, if the denominator is if the denominator is increased by कितना से इंक्रीज हो रहा है डिनोमिनेटर, सेवन से। ओके, सो नया डिनोमिनेटर क्या आएगा वो भी लिख लेते हैं। New denominator, new denominator is equals to क्या आएगा, पुराना क्या था x plus twelve था, तो इसमें और सेवन को ऐड कर दो, x plus twelve plus seven, तो बन जाएगा x plus nineteen. ये नया डिनोमिनेटर है और ये नया न्यूमरेटर है। देखिए बहुत ही सिंपल सा कंडीशन दिया, बिल्कुल कंफ्यूजन है ही नहीं इसमें, clear cut to cut question है। ओके, तो पहले हमने बताया कि फ्रैक्शन में मेरा जो न्यूमरेटर है वो x है और डिनोमिनेटर क्या है वो x plus twelve है। ओके, आगे हमें हमें ये कहा गया था अगर न्यूमरेटर को टू से डिक्रीज कर दो और डिनोमिनेटर को सेवन से इंक्रीज कर दो तो जो नया फ्रैक्शन मिलेगा वो इक्विवेलेंट होना चाहिए वन अपॉइंट टू से। तो अभी हमने ये ढूंढ लिया भाई उस फ्रैक्शन का जो नया न्यूमरेटर क्या होगा और नया डिनोमिनेटर क्या होगा। अब हम लोग सीधा क्या लिखेंगे, नया न्यू नया न्यूमरेटर अपॉन नया denominator equals to one upon two कर देंगे। तो हम लोग यहाँ पर बोलेंगे according to given condition, according to given condition. क्या है कंडीशन? कंडीशन यही है कि जो नया फ्रैक्शन जो आपको मिल रहा है ना वो इक्विवेलेंट होगा, किससे इक्विवेलेंट होना चाहिए, वन अपॉन टू से। ओके, अगेन ये इक्वेशन में कन्वर्ट हो गया है, इसको हमें सॉल्व करके इसका वैल्यू निकालना पड़ेगा। सिंपल है, ये टू का मल्टीप्लीकेशन x minus two के साथ कर दो तो x minus two और यहाँ पे टू लिख दो और is equals to है x plus nineteen को वन से मल्टीप्लाई करोगे तो सेम आंसर आएगा x plus nineteen. One का मल्टीप्लीकेशन किसी भी नंबर के साथ होता है तो सेम आंसर आता है। ओके, अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करोगे, टू का मल्टीप्लीकेशन x minus two से कर दो तो टू इंटू एक्स क्या आएगा, टू एक्स हो जाएगा और टू इंटू माइनस टू करोगे तो क्या आएगा, माइनस फोर हो जाएगा। फिर is equals to हम लोग यहाँ पे लिखेंगे x plus nineteen. Okay, आ गया आपका आंसर अभी मिल ही मिल जाने वाला है। अब क्या करोगे नेक्स्ट स्टेप में, ये x को उधर ले लो टू एक्स के पास में और ये माइनस फोर को नाइनटीन के पास में ले लो। क्या करना है, ये जो x है यहाँ पर आ जाएगा, ओके, और ये माइनस फोर है यहाँ पर आ जाएगा। ओके, बहुत ही सिंपल है। सो यहाँ पर क्या लिखेंगे, टू एक्स माइनस एक्स, ये x इधर आने के बाद क्या हो गया, माइनस एक्स बन गया। ये जो माइनस फोर है राइट साइड में जाने के बाद क्या हो जाएगा, प्लस फोर हो जाएगा, तो नाइनटीन प्लस फोर, तो टू एक्स में से x अगर निकल गया तो सिर्फ x बचेगा, तो x equals to क्या आया, ट्वेंटी थ्री आया। Okay, nineteen plus four twenty three. So ये आपको x का वैल्यू मिल गया, x का वैल्यू मिल गया आपको मतलब न्यूमरेटर मिल गया, न्यूमरेटर मिल गया मतलब आपको डिनोमिनेटर भी मिल जाएगा। देयरफॉर हम लोग क्या बोलेंगे, फ्रैक्शन। फ्रैक्शन क्या है हमारा, फ्रैक्शन क्या था, ये वाला x upon x plus twelve, ये आपका फ्रैक्शन था x upon x plus twelve. तो क्या मिलेगा, x का वैल्यू तो आपको आ गया ट्वेंटी थ्री और अपॉन में two twenty three plus twelve कर दो, तो फाइनली हमें फ्रैक्शन मिल जाता है twenty three upon thirty five. Okay, तो हमारा फ्रैक्शन बनेगा twenty three upon thirty five.
सो इस टाइप के क्वेश्चंस थे, न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर के ऊपर जो बेस थे, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन थे। I hope आपको समझ में आ गया होगा। ओके, आप लोग इसका फटाफट एक स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, और फिर अभी हम लोग चलते हैं सीधा थर्ड क्वेश्चन की तरफ में। तो चलिए दोस्तों, अभी हम लोग ये जो है क्वेश्चन नंबर थ्री शुरू कर लेते हैं। क्या देकर रखा है इस क्वेश्चन नंबर थ्री में, कहा गया है the ratio of weight of copper and zinc in brass is thirteen is to seven. देखिए आपको बोला गया है कि एक यूटेंसिल है ब्रा, अपना ब्रास का बना हुआ है, ओके, और उस ब्रास में क्या चीज का मिक्सचर है, कॉपर एंड जिंक का मिक्सचर है, वो भी उसका रेशियो दिया गया है thirteen ratio seven. Okay, so बोला गया है कि जो वेट है, ओके, कॉपर एंड जिंक का ब्रास यूटेंसिल में वो है थर्टीन is to seven, ये रेशियो में देकर रखा है। आगे आपको बोला गया है find the weight of the zinc in a brass utensil weighting seven hundred gram. अब हमें ये पता लगाने के लिए बोला गया है कि फाइंड आउट कर लो जिंक का वेट ब्रास यूटेंसिल में कितना है, अगर ब्रास यूटेंसिल का टोटल वेट सेवन हंड्रेड ग्राम है तो। अगेन मैं रिपीट कर देता हूं क्वेश्चन को। क्वेश्चन में कहा गया है कि the ratio of weight of copper and zinc in a brass utensil is thirteen ratio seven, मतलब कॉपर और जिंक का जो रेशियो है ना ब्रास यूटेंसिल में, वो है कॉपर एंड जिंक का जो रेशियो है ब्रास यूटेंसिल में वो है थर्टीन is to seven का। ओके, हमें बोला गया है कि वेट ऑफ the zinc पता करो, ये रेशियो में ये वेट नहीं है भाई, जिंक का वेट निकालने के लिए हमें कहा गया अगर टोटल यूटेंसिल का वेट सेवन हंड्रेड ग्राम है तो। ओके, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, सॉल्यूशन हम लोग करते हैं। सो, अगर कभी भी आप लोग ये ध्यान में रखिएगा, अगर कभी भी रेशियो में कोई चीज आपको दिया जाता है ना, तो उस रेशियो के साथ में हमेशा से आप लोग क्या कर लीजिए, एक कॉमन मल्टीपल x को जोड़ लीजिएगा। ओके, यानी कि कॉपर का जो वेट हो जाएगा थर्टीन एक्स ग्राम का हो जाएगा और जिंक का जो वेट हो जाएगा सेवन एक्स ग्राम का हो जाएगा। ओके, तो हम लोग यहां पर लिखेंगे let the weight of the let the weight of the, सबसे पहले यहाँ पे हम लोग कॉमन मल्टीपल लिख लेते हैं। ओके, सो देयरफॉर वेट आ जाएगा ना, यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग, let the common multiple be x, let the common multiple be x. Okay, yes, ये लिख लिया कॉमन मल्टीपल बी एक्स। मतलब हम लोग क्या कर रहे हैं, इस रेशियो में हम लोग x का एक मल्टीपल कर रहे हैं। ओके, इसलिए हम लोग ने यहाँ पे लिखा let the common multiple be x। अगर कॉमन मल्टीपल x है, देयरफॉर हम लोग बोल सकते हैं therefore the weight of the copper, the weight of the copper, copper का वेट क्या होना चाहिए बच्चों, कॉपर का वेट होना चाहिए thirteen x gram. Okay, copper का वेट कितना होना चाहिए, thirteen x gram. Okay, and the weight of zinc, zinc का वेट क्या होना चाहिए, वेट ऑफ जिंक वो कितना होना चाहिए, सेवन एक्स ग्राम। ये आपका हो गया। कॉपर का वेट आपको पता चल गया थर्टीन एक्स ग्राम का है और जिंक का जो वेट है वो सेवन एक्स ग्राम का है। ओके, अब हमें क्या बोला गया है, जिंक का वेट फाइंड आउट कर लो अगर टोटल वेट जो यूटेंसिल का सेवन हंड्रेड ग्राम है तो। ओके, सो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग बोलेंगे according to given condition, according to given condition. ये रेशियो में था करके हमने यहाँ पे कॉमन मल्टीपल x को कंसीडर किया, तो हमने कॉपर का वेट को थर्टीन एक्स पकड़ लिया और जिंक का वेट को सेवन एक्स पकड़ लिया। ओके, हमें क्या करना पड़ेगा, x का वैल्यू निकालना पड़ेगा और वो x का वैल्यू जब इसमें पुट करेंगे ना x की जगह पर तो आपको एक्चुअल वेट मिल जाएगा। तो अभी हम लोग x का वेट, x का वैल्यू हम लोग निकाल रहे हैं। तो अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन में हम लोग क्या लिखेंगे, कॉपर का वेट कितना है भाई, थर्टीन एक्स है। ओके, प्लस जिंक का वेट कितना है, सेवन एक्स है। अगर मैं दोनों को ऐड कर दूं तो मुझे सेवन हंड्रेड मिल जाना चाहिए। ओके, सिंपल सा लॉजिक है, thirteen x plus seven x करो तो सेवन हंड्रेड आ जाएगा। कैसे आ जाएगा भाई, ये वेट किसका है भाई, कॉपर का, ये वेट किसका है, जिंक का। दोनों को अगर मैं ऐड करूं तो टोटल कितना होना चाहिए, सेवन हंड्रेड ग्राम। क्योंकि हमें क्या बोला गया है, जो यूटेंसिल जो पूरा का पूरा बना है ना, ओके, वो कॉपर एंड जिंक को मिला करके बना है। तो अगर मैं कॉपर का वेट और जिंक का वेट को दोनों को ऐड करूं तो सेवन हंड्रेड मुझे मिलना चाहिए इक्वल टू। थर्टीन एक्स और सेवन एक्स को प्लस किया तो कितना आ जाना चाहिए यहाँ पर, ट्वेंटी एक्स आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पर ट्वेंटी एक्स इक्वल्स टू कितना हो रहा है, सेवन हंड्रेड आ रहा है। तो देयरफॉर अगर ट्वेंटी एक्स सेवन हंड्रेड है तो एक्स इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, सेवन हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी आ जाएगा। ओके, सिंपल सा लॉजिक है यहाँ पर। तो इसको क्या करो, ये टू जीरो जीरो को कट कर दो, देयरफॉर x का वैल्यू आपको क्या मिल जाएगा, सेवेंटी अपॉन टू। सेवेंटी को अगर टू से डिवाइड करोगे तो क्या आ जाएगा, थर्टी फाइव आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पर आपको x का value seventy sorry thirty five मिल गया है x का वैल्यू। सो x का वैल्यू अगर थर्टी फाइव आ गया तो आपको कॉपर एंड जिंक का वेट आप निकाल सकते हो। हमें फाइनली क्या बोला है, किसका वेट निकालने के लिए कहा गया है, जिंक का वेट निकालने बोला है हमें, कॉपर का वेट हमें जरूरत नहीं निकालने का। ओके, जिंक का वेट निकालना है, देयरफॉर हम लोग लिखेंगे the weight of zinc, the weight of zinc equals to, zinc को हमने क्या कंसिडर किया था, सेवन एक्स किया था, तो यहाँ पर सेवन मल्टीप्लाई बाय क्या कर लो, थर्टी फाइव कर लो। ओके, सेवन फाइव था, यहाँ पर क्या आएगा thirty five, three carry, seven three जा twenty one, twenty two, twenty three, twenty four, तो यहाँ पर आ गया टू फोर्टी फाइव ग्राम आ गया। ओके, अगर आपको सपोज बाय चांस आपको कॉपर का भी निकालना रहेगा तो आप क्या करो, बस यहाँ पे x की जगह पे थर्टी फाइव पुट कर लो, तो थर्टीन इंटू थर्टी फाइव कर लोगे तो आपको कॉपर का भी वेट मिल जाएगा, या फिर seven hundred minus two forty five कर दो तो आपको कॉपर का वेट आ जाएगा। ओके, सिंपल सा क्वेश्चन था, I hope आपको समझ में आ चुका होगा। ये बहुत ही इजी क्वेश्चन था। फटाफट आप लोग इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा बच्चों, और फिर अभी हम लोग चलते हैं फिर अगले क्वेश्चन की तरफ, यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं। तो चलिए बच्चों, अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। अपने आप में बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। क्या दिए कर रखा है इस क्वेश्चन में, find the three consecutive whole number Whose sum is more than forty-five but less than fifty-four। मतलब आपको ऐसे तीन कॉन्सेक्यूटिव होल नंबर पूछा गया। कॉन्सेक्यूटिव का मतलब क्या होता है बच्चों, एक के बाद एक लगातार, ओके, कंटिन्यू। जैसे कि अगर मेरा सपोज पहला नंबर इलेवन तो दूसरा नंबर होना चाहिए ट्वेल्व और तीसरा नंबर होना चाहिए थर्टीन। ऐसे हमें तीन कॉन्सेक्यूटिव होल नंबर हमें फाइंड आउट करना है, सच that अगर मैं तीनों कॉन्सेक्यूटिव होल नंबर का सम करूं तो पैंतालीस से ज्यादा आना चाहिए और चौवन से कम आना चाहिए। ओके, अगर मैं तीनों को प्लस करूं तो पैंतालीस से ज्यादा और चौवन से कम आना चाहिए। सो, हमें फिलहाल अभी पता तो नहीं है ऐसा कौन सा तीनों कॉन्सेक्यूटिव होल नंबर हो सकता है, वो भी कॉन्सेक्यूटिव मतलब एक के बाद एक लगातार होना चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, एक को हम लोग x ले लेंगे, जो दूसरा रहेगा उसके बाद का x plus one ले लेंगे और उसके बाद का हम लोग ले लेंगे x plus two. इस तरह से हम लोग तीन कॉन्सेक्यूटिव होल नंबर को कंसिडर करेंगे। तो मैं यहाँ पर सॉल्यूशन में क्या लिखने वाला हूँ, let the three consecutive whole number, let the three consecutive whole number be, okay, let the three consecutive whole number be, क्या होना चाहिए भाई, x, x plus one और x plus two. X लिया, फिर x plus one लेंगे और x plus two लेंगे। ओके, तो यहाँ पर x plus two, तो ये हमारा तीन कॉन्सेक्यूटिव होल नंबर हो जाएगा। अब हमें क्या देकर रखा है, गिवन क्या देकर रखा है कि सम जो रहेगा पैंतालीस से ज्यादा और चौवन से कम रहेगा। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे given that given that the sum is the sum is more than forty-five but less than fifty-four, less than fifty-four। मतलब हमें ये देखकर रखा है कि अगर तीनों कॉन्सेक्यूटिव नंबर का सम करूं तो पैंतालीस से ज्यादा आना चाहिए और चौवन से कम आना चाहिए। ओके, अभी हम लोग एक काम करते हैं, हम लोग ये फाइंड आउट कर लेते हैं तीनों नंबर का सम पैंतालीस कब आता है। ओके, तीनों नंबर को ऐड करने पे पैंतालीस कब मिलता है वो हम लोग अभी फाइंड आउट करते हैं। सो, हम लोग क्या करेंगे, when the sum is forty-five, when the sum is forty-five, okay, तो कब होगा, सो देयरफॉर हम लोग क्या करेंगे, तीनों कॉन्सेक्यूटिव नंबर को प्लस करो, x plus x plus one plus x plus two करो और इक्वल्स टू फोर्टी फाइव। हम लोग क्या पता लगा रहे हैं अभी, तीनों नंबर को प्लस करने पे फोर्टी फाइव कब आएगा। ओके, सो यहाँ पर x plus x plus one plus x plus two equals to forty five आपको लिखना पड़ेगा। तो देखो यहाँ पे कितना x हो गया, यहाँ पर एक दो तीन, तो तीन x हो गया यहाँ पर, थ्री एक्स और प्लस ये वन प्लस टू किया तो यहाँ पे भी क्या आ जाएगा three equals to forty five. एक इक्वेशन बन गया। अब नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना चाहिए, थ्री को फोर्टी फाइव से सब्ट्रैक्ट कर देना चाहिए। तो थ्री एक्स इक्वल्स टू हम लोग क्या लिखेंगे, फोर्टी फाइव माइनस थ्री हो जाएगा। So three x equals to हम लोग को क्या लिखना चाहिए, फोर्टी फाइव में से थ्री गया तो फोर्टी टू आएगा। सो एक्स का वैल्यू हमें क्या मिल जाना चाहिए बच्चों यहाँ पे, देयरफॉर हम लोग लिखेंगे x equals to Forty two upon three. तो फोर्टी टू अपॉन थ्री लिखेंगे तो क्या आएगा, फोर्टीन आएगा। ओके, मतलब हमें ये पता चल गया अगर मैं x का वैल्यू फोर्टीन लूंगा, ओके, x का वैल्यू अगर फोर्टीन लूंगा तो मेरा नंबर क्या बन जाएगा, तीन नंबर फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन। अब देखो ये तीनों नंबर को प्लस करके देखो, फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन को अगर मैं प्लस करके देख रहा हूं तो क्या मुझे फोर्टी फाइव से फोर्टी फाइव से ज्यादा मिलेगा क्या? नहीं, हमें फोर्टी फाइव के बराबर मिलेगा। हमने यहाँ पर क्या लिया है, ये तीनों नंबर का सम इक्वल टू फोर्टी फाइव लिया है। ओके, तो इसका मतलब मुझे x का वैल्यू अगर मैं फोर्टीन लूंगा तो तीनों नंबर का सम जब करोगे तो एग्जैक्टली इक्वल टू फोर्टी फाइव मिलेगा। हमें तीनों नंबर का सम फोर्टी फाइव नहीं चाहिए, फोर्टी फाइव से ज्यादा चाहिए। तो इसका मतलब क्या होना चाहिए, हमें x का वैल्यू फोर्टीन से ज्यादा लेना पड़ेगा। फोर्टीन से ज्यादा मतलब यानी कि मैं x का वैल्यू फिफ्टीन ले सकता हूँ। ओके, x का वैल्यू क्या करना पड़ेगा, एक नंबर बढ़ा देना चाहिए। ओके, अब ये भी हमें चेक करना है कि तीनों नंबर का सम फिफ्टी फोर कब आता है, क्योंकि हमें तीनों नंबर का सम फिफ्टी फोर से कम लाना है। तो अभी हम लोग पहले ये चेक कर लेंगे तीनों नंबर को ऐड करने पे फिफ्टी फोर कब आएगा, वो हम लोग चेक कर लेते हैं। ओके, सो अभी ये भी चेक करना है when the sum is fifty four. Okay, so अभी ये पता लगा रहे हैं भाई तीनों नंबर का सम फिफ्टी फोर कब आता है। सो, यहाँ पर तीनों नंबर को ऐड कर लो, x plus x plus one plus x plus two equals to fifty four. So ये टोटल कितने x हो जाएंगे, यहाँ पे भी थ्री एक्स हो जाएंगे और ये थ्री हो जाएंगे और इक्वल्स टू फिफ्टी फोर हो जाएंगे। ओके, नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना चाहिए, बस ये थ्री को फिफ्टी फोर से सब्ट्रैक्ट कर लो। So three x is equals to fifty four minus three. So three x is equals to क्या हो जाएगा, फिफ्टी फोर में से थ्री गया तो क्या बचेगा यहाँ पे, फिफ्टी वन बचेगा। अगर three x equals to fifty one है तो x equals to हम लोग क्या लिखेंगे, फिफ्टी वन अपॉन थ्री। तो फिफ्टी वन अपॉन थ्री लिखने पे क्या मिलेगा आपको, x का वैल्यू क्या आ जाएगा यहाँ पर सेवनटीन आ जाएगा। ओके, क्योंकि सेवनटीन थ्री या फिफ्टी वन आता है। सो, अब हमें ये पता चल गया अगर मैं x का वैल्यू सेवनटीन लेता हूँ तो मेरा नंबर क्या हो जाएगा, सेवनटीन एटीन नाइनटीन, ये तीन नंबर हो जाएगा। और ये तीनों नंबर को जोड़ूंगा तो इसका आंसर मुझे फिफ्टी फोर आ जाएगा। मुझे फिफ्टी फोर नहीं चाहिए, फिफ्टी फोर नहीं चाहिए। ओके, तो इसका मतलब क्या होगा, x का वैल्यू आपको यहां से कम करना पड़ेगा, फिफ्टी फोर से कम चाहिए तो x का वैल्यू यहां से कम करना पड़ेगा। इसका मतलब देखो आपको x का वैल्यू लेना पड़ेगा फोर्टीन से ज्यादा और सेवनटीन से कम। अगर फोर्टीन और सेवनटीन लोगे तो तीनों नंबर का सम एग्जैक्टली फोर्टी फाइव मिलेगा और फिफ्टी फोर मिलेगा। तो हमें फोर्टीन और सेवनटीन तो नहीं चलेगा हमारे लिए, हमें क्या करना पड़ेगा, फोर्टीन और सेवनटीन के बीच में लेना पड़ेगा। ओके, समझ में आया कि नहीं? तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, therefore the value of x, x का जो वैल्यू रहेगा lies between fourteen and seventeen. Okay, so यहां पर मैं लिखूंगा therefore the value of x, therefore the value of x lies between lies between किसके किसके बीच में आना चाहिए, फोर्टीन एंड सेवनटीन। X का जो वैल्यू है लाइज किसके किसके बीच में होना चाहिए, fourteen and seventeen. तो देयरफॉर मैं x का वैल्यू क्या ले सकता हूं फिर, देयरफॉर the x का वैल्यू क्या हो सकता है, फिफ्टीन हो सकता है, एंड x का वैल्यू क्या हो सकता है, सिक्सटीन हो सकता है। फोर्टीन एंड सेवनटीन के बीच में है तो x का वैल्यू फिफ्टीन या तो सिक्सटीन लेना पड़ेगा। ओके, सो अगर अब मैं लिखता हूं if x equals to fifteen तो मेरा थ्री कॉन्सेक्यूटिव नंबर क्या होगा, if x equals to fifteen लेता हूं सो थ्री कॉन्सेक्यूटिव नंबर क्या होना चाहिए, थ्री कॉन्सेक्यूटिव होल नंबर क्या होना चाहिए अगर मैं x का वैल्यू फिफ्टीन ले लेता हूं। ओके, सो पहला तो वैल्यू क्या आएगा, x है तो x मतलब क्या हो गया, फिफ्टीन हो गया। दूसरा क्या है, x plus one है, यानी कि फिफ्टीन प्लस वन क्या हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा। और तीसरा क्या है, x plus two, तो क्या हो जाएगा, फिफ्टीन प्लस टू कितना हो जाएगा, सेवनटीन। तो मेरा मेरा थ्री कॉन्सेक्यूटिव नंबर क्या हो जाएगा, यहाँ पर मैं that is करके लिख दूंगा, that is करके क्या हो जाएगा, फिफ्टीन, सिक्सटीन और सेवनटीन हो जाएगा। ओके, ये थ्री कॉन्सेक्यूटिव नंबर हो जाएगा। अगर if also करके, also if x equals to मैं आप सिक्सटीन लेता हूं, अगर देखो फिफ्टीन लिया था तो मेरा नंबर क्या हो गया, फिफ्टीन सिक्सटीन सेवनटीन हो गया। अगर मैं x का वैल्यू सिक्सटीन लेता हूं तो मेरा थ्री कॉन्सेक्यूटिव नंबर क्या होगा, so three consecutive whole number क्या होना चाहिए, three consecutive whole number. X का वैल्यू क्या है, सिक्सटीन है, तो x का वैल्यू सिक्सटीन है, ये पहला नंबर हो जाएगा सिक्सटीन। ओके, दूसरा नंबर क्या है, x plus one है, तो ये हो जाएगा सिक्सटीन प्लस वन मतलब सेवनटीन हो जाएगा। और तीसरा नंबर क्या है, x plus two है, तो ये बन जाएगा सिक्सटीन प्लस टू, ये हो जाएगा एटीन। तो आपका तीन नंबर यहाँ पे क्या हो रहा है, sixteen seventeen eighteen. Okay, so that is करके यहाँ पे लिख दे रहे हैं, that is sixteen seventeen और एटीन। तो आप लोग यहाँ पे फाइनली लिखोगे therefore the three consecutive whole number, the three consecutive whole number whole numbers are क्या हो सकता है, fifteen sixteen seventeen, fifteen sixteen seventeen और सिक्सटीन सेवनटीन एटीन। ओके, इस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। I hope आप सबको समझ में आ गया होगा हमने किस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व किया है। काफी इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन था बच्चों, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, एग्जाम में इसको पूछा जा सकता है। आप फटाफट इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा बच्चों, और फिर हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर टोटल हमने जो चार क्वेश्चन कंप्लीट किया है, इस चार क्वेश्चन के साथ साथ हम लोग इस लेक्चर को भी यहीं पे फिनिश करते हैं। आगे और छह क्वेश्चन रह गया जिसको हम लोग दो लेक्चर में अपलोड कर देंगे, सो that आपका ये चैप्टर पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा। ओके, और आप लोग अच्छे तरीके से एग्जाम के लिए प्रिपेयर भी हो पाओगे। I hope आपको हमारा लेक्चर जरूर पसंद आया होगा दोस्तों। अगर आप हमारे चैनल पर आज पहली बार विजिट किए हो और आपने इस पूरे वीडियो को अंत तक देख लिया है तो प्लीज हमारे चैनल को एक लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलता हूं फिर एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों good bye and see you again.